लेटिस अपडेट और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें देश भर में 17 मई तक बढ़ा लॉकडाउन, रेट जोन में सक्ती, ग्रीन जोन में सहुलियत की घोशना, ट्रेन सौपिंग माल रहेंगे बन लगडाउन में फसे मज़़ूरों को घर भेजने नासिक से चलेगी स्रमिक स्पेसल ट्रेन ग्रेह मंत्राले ने दी हरी जंडी, राज्यों की मदस से होगा रेलों का परिचाल माहराश्क्र दिवस पर सियम उद्धव ठाकरे ने लहराया तिरंगा, कामगार दिवस पर पर प्रांती मज़़ूरों को मुलुक भेजने का दिलाया भरोसा मुंबई में कोरोना बाधितों की संख्या 6,875 पर पहुँची अब तक 290 की मौत, हेल्थ मिनिस्टर राजे स्तोपे की सलाप पुने मुंबई में सक्थ हो लाकडाउन नविमबई के घंचोली में रेस्टिंग दुकान का लाइसेंस रद्द नागरिकों को अनाज बाटने में कर रहा था धाद बाजपाविदायक गणिशनाईक ने की मांग रेट जोन में जिवन अवस्यक वस्तूं की सप्लाई सुनिश्चित करें कंटेन्मेंट जोन में हो रही किल्लत राजगर के कामोठे में कोरोना निर्मुलन समीती के खिलाब केस सहर में बंद की भ्रामक सूचना फैलाने के मामले में पुलिस ने की कारवाई नविम्बई में 24 घंटे में 20 नए कोरोना केस 250 पर पहुंची मरीजों की संख्या नेरूल के डाक्टर और कोपर खिरने के पुलिस करमी को भी संक्रमट ठाने सहर में शुक्रवार को 34 नए केस 310 हुई कोरोना मरीजों की संख्या 69 लोग स्वस्थ होकर घर लोट पनवेल में 81 पर पहुंचा कोरोना संक्रमट 24 घंटे में 12 नए केस अब तक दो लोगों की मौट